आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी फूल वीक हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपीज फॉर वेट लॉस सिक्स रेसिपीज फॉर सिक्स डेज क्यूंकि सेवंथ टे होता है चीट मिल दे उस दिन जो आप कमन करें आप खा सकते हैं लेकिन ये ब्रेकफास्ट रेसिपीज न्यूटिशन वेल्यू के साथ आपको काफी टाइम तक फुल्फिल करवाएंगी सो चलिए देखते हैं फर्स्ट रेसिपी विचिज चॉकलेट ओटमील मीठा खाने की क्रेविंग हो तो ये रेसिपी आपकी रिक्वाइरमेट को पूरा करेगी इसके लिए मैंने लिये हैं quarter cup instant oats और थोड़ा सा गरम पानी डालके मैं इसको moist कर लोगी अगर आपके पास rolled oats हैं तो 2-3 मिलट तक आप उसको पका लें पानी में उसके बाद मैंने इसमें add किया है cocoa powder हलका से इसको mix कर रही हूँ और उसके बाद डाल देंगे दाल चीनी powder थोड़ा सा डालेंगे vanilla essence like 2-3 drops उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ protein powder ये आप skip पी कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो pink salt add किया है one pinch one spoon peanut butter और एक चमश डाला है मैंने honey का उसके बाद थोड़ा सा दूद डाल दिया है इसको अच्छे से mix कर लेंगे दूद आप अपनी requirement के accordingly और भी डाल सकते हैं cocoa powder आपको chocolate का taste देगा लेकिन उसमें sugar नहीं होती है healthy fats के लिए हमने इसमें peanut butter तो डाला ही है साथीस में डाल रही हूँ walnuts और almonds fruit आप अपनी मर्जी का कोई भी add कर सकते हैं oatmeal weight loss में एक बहुत बड़ा role play करते हैं क्योंकि ये fiber की एक form है जो की body में से fat को remove करने में काफी helpful होता है मेरे बेटे की तरह कुछ लोग कहते हैं कि हमें oats खाना पसंद नहीं लेकिन chocolate खाना तो पसंद है so एक बार इस recipe को try कीजेगा I hope उदे की तरह आप लोग भी oats खाने लगेंगे second recipe है egg pasta अगर आप eggs नहीं खाते हैं तो आप tofu या पनीर भी use कर सकते हैं पास्ता को creamy texture देने के लिए हम काजू का paste यूज़ करेंगे इसके लिए आप whole wheat या फिर सूजी से बने हुए पास्ते का ही इस्तेमाल करें तो पानी करम किया है थोड़ा सा डाला है इसमें salt और oil डाला है पास्ता डाल दिया है इसको boil होने के लिए रखेंगे थोड़ी दिर में check करेंगे अगर पास्ता आराम से कट रहा है तो ये ready है और इसका पानी सारा हम drain कर देंगे अब एक पैन में बिल्कुल थोड़ा सा oil लिया है उसमें डाला है बारी कटा हुआ गारलिक थोड़ा सा इसको हम saute करेंगे और इसके बाद इसमें डाल देंगे बारी कटे हुए अनियन्स अनियन्स थोड़े से transparent हो जाए उसके बाद इसमें डाल देंगे हम बारी कटे हुए तोड़ा सा इनको सौटे करेंगे, उसके बार डाल देंगे, इसमें पारी कटी हुई पालक, पालक का यूज में कर रही हूँ, क्योंकि मैं ग्रीन वेजटेबल बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ, आप इसमें कोई और वेजटेबल डालना चाहें, तो वो भी डाल सकते है साथ ही मैंने डाल दिया है, इसमें बॉयल किया हुआ पास्ता, हो सके तो वेट लॉस में अपने हर मील में वेजटेबल को ज़रूर अड़ करें, अब इसमें मैं डाल दिया है बॉयल की हुए एग्ज, आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं, तोफू भी डाल सकते हैं, थोड पुरी नहीं है कि डूरिंग वेट लॉज आपको बहुत बोरिंग खाना ही खाना पड़े। आप हेल्दी फूड आइटम्स को थोड़ा बहुत यहां वहां शिफ्ट करके अपने लिए बहुत ही टेस्टी मील्स रेडी कर सकते हैं। बस ओयल का कम से कम इस्तेमाल करें। एक्स रेसीपी है किड्नी बीन सैलेट तो इसके लिए मैंने राजमा को पहले से बॉइल करके रखा है। अब लिया है मैंने पैन में एक छोटा चमच ओयल का उसके बाद उसमें डाल दिये हैं। लंबे लंबे स्लाइसे में कटे हुए अनियंस और टोमेटोस। थोड़ा सीजनिक इसमें एड़ की है मैंने थोड़े से चिली फ्लेक्स एड़ किये हैं ब्लैक पिपर एड़ किया है अब इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और लास्ट में हम इसमें डालेंगे तोड़ा सा लैमन जीूस और बस आपका हेल्धी ब्रेक्फास्ट इसके लिए मैंने साबुत मूं को ओवरनैट के लिए सोग करके रखा था तो देख सकते हैं आप कैसे फूल गई है वो और इसमें मैं एड़ कर रही हूं पालक के कुछ पते साथी ग्रीन चिली जिंजर और गारलिक अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे डाल के साथ ग्राइ इसमें एड़ कर सकते हैं थोड़ा सा सॉल्ट एड़ किया है और अच्छे से इसको मिक्स करके थोड़ी देर के लिए एक साइट पे हम रखतेंगे चलिए अब चीला के लिए फिलिंग रेड़ी कर लेते हैं उसके लिए डाला है एक पैन में थोड़ा सा ओयल जीरा डाला है प्यास डाल दिये हैं कटे हुए उसके बाद इसमें एड़ कर देंगे हम टोमाटोस थोड़ा सा इसको सोटे करेंगे salt add करेंगे, turmeric powder add करेंगे red chili powder आप डाल दें अपने taste के accordingly उसके बाद थोड़ दियर तक इनको ढखके हम पकने देंगे जब तक tomatoes soft ना हो जाए tomatoes अच्छे से soft हो जाएं उसके बाद हम इसमें add करेंगे पनीर के कुछ pieces जिनको की हमने पतला काट के रखा है अब यहां पे flavor को enhance करने के लिए आप आमचुर powder add कर सकते हैं चाट masala डाल सकते हैं मैंने यहां पे डाला है गरम masala powder अब इसको अच्छे से mix कर दें तो आपकी filling रेडी हो गई अब इसे उतार के चड़ा लेते हैं तवा चीला बनाने के लिए थोड़ा सा oil मैंने तवे पे डाला है और brush की हलब से इसको अच्छे से spread कर लूँ अब तवे के उपर मूंग डाल का batter डालेंगे और इसको हलके हाथों से spread करना शुरू करेंगे आपको ज़्यादा pressure देनी की ज़रूरत नहीं है बहुत ही lightly अगर आप इसको करेंगे तो भी अराम से फैल जाता है इन सारी की सारी recipes में मैंने protein को ज़्यादा से ज़्यादा include किया है और मूंग डाल का चिला तो enriched protein है बस cover करके इनको पकाते जाएं और साथ की साथ पलटते जाएं दोनों तरफ से इनको अच्छे से सेख लेना है और आपके चिलाज रेडी हो जाएंगे और ये चिला तो अगर आप filling के साथ बच्चों के lunch box में देते हैं तो उनको भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है during weight loss भी आपका breakfast heavy ही होना चाहिए और ये सारे ही breakfast 300-400 calories तक के हैं तो कि ज़रूरी भी है और ये breakfast आपको काफी लंबे टाइम तक फुल फिल करवाते हैं और lunch टाइम तक अगर आपको भूक नहीं फिल होती है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको रोटी या राइस खाने ही है आप फूट चाट बनाके भी खा सकते हैं और breakfast में आप मूंग डाल के दो या तीन चिला अराम से ले सकते हैं एक्स्ट रेसिपी है चिकपी सैलड इसके लिए मैं वेजटिबल्स का ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ मैंने लिए है यहाँ पे गोबी, गाजर और साथी में डाल दी है यहाँ पे french beans salt एड किया है पानी में थोड़ा सा इसको boil करेंगे like 2 और 3 मिनट से इसको हम blanche करेंगे इसके बाद हम gas कर देंगे बंद और उसके बाद इसका पानी सारा drain कर लेंगे और इसको excite पे रख देंगे तड़का ready करेंगे इसके लिए पैन में लिया है थोड़ा सा oil बारी कटा हुआ प्यास डाला है थोड़ा सा इसको saute किया है उसके बाद डाल दी है इसमें कटे हुए tomatoes साथी मैंने एड़ की है लंबी कटी हुई capsicum और बाकी जो सबजियां हमने ब्लांच की थी वो भी मैंने साथी में इसके डाल दी है इसको थोड़ा सा mix कर लेंगे और ढखकर इसको 2-3 मिनट तक पकाएंगे बहुत ही easily और जल्दी बनने वाली recipes हैं ये इसका lid हमने उतार दिया है तो बस इसमें डाल देंगे white जना जो हमने पहले से boil करके रखे है साथी डाल दिया है salt, jira powder add किया है साथी black pepper powder add किया है अच्छे से इसको mix कर देंगे और last में डाल देंगे lemon juice तो बस ये breakfast भी आपका ready है vegetables को कभी भी ज़्यादा cook ना करें जितना आप इनको raw खाएंगे उतनी ही इनकी nutrition value ज़्यादा होती है over cook कर देने से इनके nutrients खतम हो जाते है last recipe है stuffed omelette और stuffing के लिए आप अपनी मजी के vegetables चूज कर सकते हैं मैंने लिया है यहाँ पे mushrooms को एक pan में थोड़ा सा oil डाला है और कटे हुए mushrooms डाल दिये हैं अब डाल रही हूँ मैं इसमें थोड़ा सा salt black pepper add करेंगे और बस दो ही चीज़ें डालके अब इसको अच्छे से पका लेंगे पकाते वक्त आपको इसको cover नहीं करना है बस एक दो मिनट इसको ऐसे ही चलाते रहें इसका पानी सारा सूख जाएगा और mushroom आपकी stuffing के लिए ready हो जाएगी ओमलेट बिनाने के लिए तवा मैंने चड़ा दिया है अब फटा फट एग्स को बीट कर लेते हैं दो अंडे लिए हैं मैंने यहां पे और साथी इसमें डाल रही हूँ बारी कटा हुआ प्याज धनिया पता एड़ किया है साथी ginger डाला है बारी कटा हुआ salt डाला है black pepper add की है अब इसको अच्छे से हम बीट कर लेंगे अगर आप eggs नहीं खाते हैं तो don't worry मैंने और भी healthy breakfast recipes के link description box में डाल दिये हैं आप इसकी जगा पे कोई और recipe यहां पे try कर सकते हैं तो बस तवे पे थोड़ा सा oil डाला है उसे spread करके बीट की हुए eggs डाल दिये है उनको भी तवे के उपर अच्छे से फैला दिया है अब इसको cover करके 1-5 मिनट तक हम medium flame पे पकाएंगे थोड़ा साम इसको उठा के देख लेंगे अगर यह चूट रहा है तवे से तो omelette ready है तो बस इसकी filling कर देंगे mushroom के साथ तो आपका ये breakfast भी ready है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like सुर कीजेगा अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो do subscribe to my channel तो मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नए topic के साथ till then bye take care and stay healthy